चुनाब 2024 गहमा गहमी शुरू हो चुकी है, डेट्स अलाउंस नहीं हुई हैं लेकिन यात्राएं चल रही हैं और रहलियां हो रही हैं और हमारे साथ मौझूद हैं कॉंग्रेस के बड़े नेता सजिन पाइलेट जी, सजिन जी इतना सब कुछ हो रहा है, आपका अलाइंस भी हो रहा है, लेकिन अलाइंस ऐसा हो रहा है कि पार्टियां आपके अलाइंस वाली ही, आप जितना सम्मान दे रहे हैं उतना आपको सम्मान नहीं दे रही हैं इसा बलकुल नहीं है, जब negotiations होते हैं, हर political party अपना space को protect रना चाहती है और कभी-कभी alliance में discussions में कुछ खटी-मीटी वाते हो जाती है खटी जादा हो नहीं नहीं, end में अच्छे परणाम आएंगे, हमारी एक alliance की कोशना हो चुकी है, बाकी बहुत जल्द होने वाली है जो इंडिया लाइन्स के लिए और देश के लिए जो इंडिया लाइन्स शुरू किया, नितिश जी ने वो खुद ही चले गए अब तो अब उनकी अलग वो तो पहली बार दो गए नहीं है, लगतार आते जाते रहते हैं लेकिन जो बाकी हमारे पार्टनर्स हैं मजबूती के साथ खड़े हैं और हम सब का जो common objective लक्ष है वो है कि यहां पर एक इंडिया की सरकार हटा कर इंडिया सरकार बनाने है और आपके जो साथी, अपने साथी, आपके युवार साथी, आपके साथ जो फोटो में दिखते हैं रहूल गांजी के साथ वो जो छोड़ के चले गए जिसको जाना है वो चला गया और हर विक्ति कोई छूट होते हैं निर्णे लेने का किस पार्टी, किस विचाधार में काम करना है, किसी की मजबूरी है, किसी को कोई और वीजन हो सकता है लेकिन ये जनता और समय तय करेगा कि उनका निर्णे कितना सही था, कितना गलत था गलत हो सकता है, आपको लगता है उनका निर्णे गलत था मैं नहीं कह रहा हूँ, उनका उनने हैं और सबके सामने हैं कई तो चीफ मिनिस्टर बन गए, छोड़ छोड़ के चुनाव से पहले बहुत सारे लोग पार्टियां छोड़ते हैं, पार्टियों में आते हैं मुझे लगता है कि अल्टिमेटली पॉब्लिक ही निरने करती है कि आपने सही क्या दलत किया सवाल यह होना चाहिए कि जनता किसको चुनेगी, कि मुद्धों बर चुनेगी और मैं आपको कह सकता हूं कि हम लोग की जो तैयारी है, हमारी पार्टि का और हमारी अलाइंस का जो गर्जोर बना है उससे भाजपा चिंतित है और प्रणाम कॉंगर्स और इंडिया अलाइंस के पक्ष में आएंगे आप कह रहें कि भाजपा चिन्तित हैं। आप चिन्तित नहीं हैं इतने सारे लोग एक एक करके छोड़ के जा रहे हैं। प्रचार और प्रापगेंड़े के लावा जो वास्तरिक्ता हैं उसको समझ रहे हैं कि जनता बदलाब चाह रही है जवाब मांग रही है पोर्ट कार्ड के अधार पर सवाल पूछने की हिम्मत दोक कर रहे हैं जनता कर रही है इसलिए मुझे लग रहा है कि NDA को दुबारा से पुनरजीवित करने का जो एक मुहिम छेड़ी है बीजेपी ने वो इसके इसको देखे की है वो कह रहे हैं कि हमने तो 370 हमारी तुपकी है हम तो यह 400 पार के लिए कर रहा है अगर इतना अतियात मिश्वास भाजपा के अंदर होता तो ना तो वो भीहार में जो करते जो और ने किया वो करते ना वो कॉंगरी से बाकी दलों के निताओं को अपने साथ जोड़ने की कोशिश करते अगर खुद में इतना वो सशक्त होते मजबूत होते अपने परफॉ देश परफॉर्मस से चलता है देश नीतियों पर चलता है गवरनेंस पर चलता है देश में जिन ताक्तों को जनता पसंद करती है उनको वोट डालती है वो यह तो शासन करेंगे और मुझे नहीं लगता है कि अभी तक को ऐसा ब्लूप्रिंट हमारे सामने आया है कि अगर है या बीजेपी ने कहा हो कि हम 5 साल में हम यह करेंगे वो तो अपनी बात करते हैं कि हम 30 सो पर चार सो पर अब पूरे परदेश और देश पर की किसान आंदोले थें, उनसे क्या आपने वादे किये थे, वादे खलाफी क्यूं कर रहे हैं, बहुत सारे मुद्दे जिन पर जनता सरकार और बाजपा की राय जानना चाहती है, लेकिन वो हमेशा ऐसे मुद्दों को लेकर आते हैं जो भ विक्ता में धरातल पे हकीकत क्या है, क्या दस साल पहले जो लोगों की जिन्दी की थियाज बहतर हो पाई है, क्या हमारे देश में अमीर गरीपी खाई बड़ी है, क्या शिक्षित विरोजगारों को नौकरी मिल रही है, क्या आपने जो वादे अपने मैनिफेस्टों में क अभी आप ही के प्रदेश में चुनाव हुआ, आप गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, आप मुद्दे लेकर गए यही वाले, आप तो हार गए, आप क्यों हार गए फिर? हर राज्य में अलग प्रसिती होती है, आप बिलकुल ठीक कह रहे हैं, और अपनी हार को स्विकार करना कोई कमजोरी नहीं है, हम अध्यपरदेश में, चतिसगर में, राइस्थान चुनाव हरे, हम यह उम्मीतियम सरकार बना पाएंगे, नहीं बना पाएंगे, लेकिन हर राजपा की हरजे के जो डबल इंजन का जो नारा देते हैं, वो कामयाँ होता है, और बीजेपी यह किसी और दल को हराने की समता कॉंगर्स पार्टी में है, हम एक चुनाव, दो चुनाव हार जाएं, जीच जाएं, इससे भविश्थ तैह हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है राजिस्थान आप हारे, क्या ये आंकलन गलत है कि आप आपस में ही लड़ते रहें, इसलिए हारे अशोग गहलोत ने आपको निकमा नाकारा गदार कहा, अब उनके ही साथी पार्टी छोड़के जा रहें, जो उनके साथ थे, महिंदर जीद मालविय जी, आप तो गदार पार्टी छोड़के जा रहें, आप देखो अतीत में मैंने जाना चाहता हूं, किसने क्या बोला, नहीं कहा, किन शब्दों का प्रयोक किया, वह सा बात पुरानी हो गई है, और मुझे तो जैसा मैं बार बार कह चुका हूं, मुझे राहूल गांदी जी, खरगी जी ने कहा कि भूलो और माफ करो, और आगे बढ़ो, और आपने माफ कर दिया शुक गिलोत को, मैंने, देखो हमने परदेश हित में, पार्टी हित में, देश हित में, ये कहा कि हम चुनाब जीतेंगे, तो भाजपा को हम रोग पाएंगे, और चुनाब जीतना बहुत इंपॉर्टन हमारी पार्टी करें, तीस साल से राइस्थान में, हम कभी दुबारा चुनाब जीते ही नहीं, हम चुनाब लड़ते हैं, दोस्यूटर के विदान सभा है, कभी बीस पे आते हैं, कभी पचास पे आते हैं, तो इस पार हमें लगाता हम मैनद करका चुनाब में दुबारा ज कर्काराण नहीं कर सकता है और कोई एक व्यक्ति ना तो चुनाव जिदा सकता है ना हरवा सकता है जीत भी पार्टी और टीम की होती है् हार और थी होटी है हम नई की घ्राम सब्कूरे कर नहीं रहें खया हुआ बalnya कर देखते चुर्गात हैं तो कुछ मैंने का जीत भी सब की और हार भी सब की आप ने कहा कि पिछली बार जब आ भारे थे आप पूरी यात्रा वगरा लेकर गए पूरे राजस्थान में सब जगा गए और फिर आपने जीत हासिल की आप उसमें प्रदेश अध्यक्ष थे रेवन्त रेड़ी ने भी यही किया रे हमेशा इसका पक्षतार रहा हूं कि हमेशा नई पीडी के अच्छे नौजवान मजबूत लोगों को हमें आगे लाना चाहिए जब मैं प्रदेश-खद्रक सराइस्थान में तब मैंने नौजवानों को बहुत मौके ती इस बार भी मैंने नौजवानों के लिए बहुत प मौके मिलते हैं तो पब्लिक पसंद करती है और ये एक वास्विक्ता भी है देश की नौजवान देश है हम अच्बूत नौजवान लोगों को मौका मिलना चाहिए अभी जशान सिद्दीकी ने का कि आपने तरीक्रे की बात की का कि हाला कि वो शहर के ही निता थे मुंबई लेकिन उन्होंने कहा कि मैं राहूल गांधी की यातरा में जोडना चाहता था तो मुझसे उनके उनके साथ जो लोगे उनने कहा कि दस किलो वजन कम करके आई है इसी तरह की बाते हैं बहुत लोग पहले क्या कर गा है जो पार्टी छोड़के जा रहा है वो कुछ ना कुछ या दूर्भावना फैलाएं मैं समस्ना वो ठीक ही है आपके बारे में तो अपशब्त कहे गए आप क्यों बने हो इस पार्टी में अगर मेरे बारे में कहा था तो सुन लिया मैंने और मैंने कभी भी रिस्पॉंड नहीं किया मैंने कभी भी अपने से किसी बड़े विक्ति कि का कुछ अदर ही किया है का इमान समान में कभी नहीं रखी ओर जो कुछ कहा नहीं कहा वह बात पुरानी हमें से मत्वास हो गही है और इस इस देश करने के लिया ऐ Rayanita कि एक सोच होती है है ऐक विश्वास होता है तो मैं उस पर कायं हूं ठिक है कई बार मदबिद हो जात इसका यह मतलब नहीं है कि आप जिस रास्ते पनेकले थे उससे पलट की कहीं और आप जाना शुरू करते हैं? देश सेवा का गए रास्ता है तो वो दूसरी पार्टियों में भी है, बीजेपी में देश सेवा का रास्ता नहीं है? लेकि बहुत डिपरेंड करता है परिवाशा क्या है मैं तो कहता हूँ अलग-अलग दल है लक्ष एक ही होना चाहिए कि भारत देश को विक्सित करना है हमारी लुक्तंत को मजबूत करना है वह अलग-अलग रास्ते जाने के हैं किसी को जो रास्ता पसंद उसमें जाता है मु पजली भूल जाते हैं इतने बड़े मुल्क को एक रखने की जो एक भावना है समिदान को सर्वोपरी रखनी की जो भावना है एक इंक्लूसिफ लिब्रल सबको साथ लेनी की शमता इच्छा शक्ति और परफॉर्म करकर दिखाने की जो एक सोच और काम करने का तरीका है व बहुत सारे हमारे हैं भाशाएं हैं धर्म जाती हैं वेश-बूशाएं हैं प्रिश्भूमिया हैं उन सब को एक कैसे रख सकते हैं और हर एक नागरिक को बराबर का अधिकार है आज जो मनिपुर में घटना घट रही है अगर किसी और राजी में होती शायद उसका रियक्शन आपने जोडने की बात की यही बात लेके राहूल गांदी यातरा पर निकले थे और आप फिर यातरा पर निकले हैं आप भी उस यातरा में शामिल हुए और शायद राजिस्तान के लेग में फिर शामिल होंगे लेकिन चुनावों में उस यातरा का असर कुछ दिखता नही बलकि ये बीजेपी भी बार-बार क्या रही है कि जहां-जहां जा रहे हैं वहां आपके साथी उल्टा छोड़ते जा रहे हैं तो पब्लिक में तो यही में जारी ने कि राहूल गांदी की यात्रा का असर अपनी पार्टी में तो होनी रहा वोटरों पे क्या होगा? कि यात्रा जो निकली थी पहली वो अजाद भारत के इतिहास में सबसे जटिल और सबसे बड़ी यात्रा थी साड़े चार हजार किलोमेटर पैदल मैं खुद चलाऊ जात्रा में 20-25 किलोमेटर रोज चलना किसले चलना लोगों को सुनना देखना समझना जोडना बात करना और एकता का एक भावनात्मा मुद्दा था आप उसके तुलना करें कि कितना वोट बड़ा कितना घटा वो अलग बात है लेकिन उसका फाइदा पार्टी को मिला उससे एक लोगों में एक धारना पैदा हुई कॉंगेस वरकर्स के अंदर कि हम मजबूत हो सकते हैं चुनाम जी कि यात्रा का उदेश है कि जिनकी आवाज आज दबी हुई है जिनको को सुनना ही रहा मीडिया में उनके बात आती नहीं है किसान है गरीब है नौजवान है उनकी बात को सुनना उनको ताकत देना उनकी आवाज को बल देना चुनाम जीतना इस यात्रा का मकसद नहीं है इ इस यात्र का जेंड़ा वो नहीं है उसका लाब हम पर कम तो नहीं होने चाहिए चले जुटाने में जा रहे हैं कम होते जा रहे हैं जिस राज्य में हम 30-40 साल से पावर में नहीं है यूपी है या बंगाल है या बॉर को राज्य है वहाँ पर आप आंगलन करें कि क्या लेकिन अपने लक्से तो नहीं है अपनी अवाज तो बुलंद करी आज भी केन सरकार के खिलाव सबसे मजबूत आवाज अगर किसी की है विपक्ष में तो रावल गांधी की तो है कॉंगेस पार्टी की तो है और पैन-इंडिया लेवल पर अगर बाजपको चुनाओती द अगर कहीं किसी पार्टी का पैन-इंड लेवल पर एक प्रेसंस है और जो बीजेपी को नैशनली चुनाओती दे सकता है वो कॉंगेस पार्टी तो है मान-सम्मान आप दे रहे हैं उदर से उतना मान-सम्मान मिलता दिखनी रहा सातियों से मंता जी कहरें आप चालीस से जादा से जिटेंगे मतला अलायन्स भी कर रहें या आप अदर और उन को बोल भी रहेंembे के कर-li ज वह करें कि सालीस से जादा से जाने कि लिए जिटेंगी तो विपक्ष में जाने के लिए अलायन्स हो रहा है आप मत बूलिये कि एंडिया भी कैसे बेख रहा था एंडिया भी लगबख समाप तो कहता है वो तो इंडिया लाइंस का जब गड़ बंदन हुआ तब जाके दुबारा उन्होंने इंडिया को पुनर जीवित किया लेकिन जाकाली दल हो जाशिवसे ना हो उस समय उनको तो ज जाते अलगलग पार्टी ये क्यों हैं कि अलगलग काने का तरिका तरीका लगलग सो च है अलगलग राजविक्षे और हर पार्टी का एक महत्व है, हर पार्टी अपना पॉलिटिकल स्पेस की रक्षा करना चाहती है, तो इक गिवन टेक बड़ा जटिल होता है, नेगोसियेशन बहुत समय लग जाता है, कभी-कभी किसी को अहात हो जाए किसी स्टेटमेंट से, लेकिन बड़ा लक्ष यह है क हमें मजबूती से NDA को हराना है, उस लक्ष को लेकर सब साथ आए हैं, हमारा अनाउंच्मेंट सपा के साथ यूपी में हो गया, और दोनों का बहुत जल्द होने वाला है, और मुझे लगता है जहां तक ममता मैनेजी की बात है, वो एक multiple कई बार elected chief mister है, उनका एक अलग space है अलग अलग बाती हैं, इसलिए अपनी अपनी बातें कर रही हैं, लेकिन मजबूती तो एक एकता होने में दिखती है ना, जब हम alliance कर रहे हैं, तो एकता तो होई गई ना, सब यात्रा में साथ काएंगे, हम पूरे देश पर में अलग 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 शहरों में बड़ी-बड है, तो ये भी एक चिंता का विशह है, तो कितनी सीटे आएंगे आपकी? इस देश में जो लगातार institutions को खोकला करने की एक systematic तरीके से काम हो रहा है, चंदीगड के छोटे से चुनाव में जो अधिकारी ने वहाँ जो काम किया, Supreme Court को डिवीन करके उसको ठीक करना पड़ा, ये एक अच्छा संदेश नहीं है देश के लिए, तो लोगों का जो विश processes के उपर, हमारी संस्थाओं के उपर अगर विश्वास कमजोर पड़ जाएगा, अब किशोर जी अगर आज Supreme Court का जज को इनरने लेता है, तो वो जज भी तो इनसान ही है, लेकिन उस court की इतनी मानिता देश में है, कि उस judgment को सब मानते हैं, अगर उस institution के credibility damage हो जाएगी, कल सवाल उठाएंगे, तो चाए election commission है, चाए न्याइपालिका है, हाई court, Supreme Court है, बाकी इवार इंस्ट्यूशन है, जिनको 70 साल से अलग-अलग सरकारों ने पोशित किया है, उनको तब अच्छा बड़ा बनाया है, उनकी credibility, विश्वसनेता, उनकी functioning, उनकी eligibility criteria, नियुक्त करने क अगर वो सब संदे के देरे में आ जाएगा, तो पर लोगों के तरह विश्वास कैसे रहेगा, पर संदे, ऐसे तो नियुक्त कि जब वो चंडी गड़ पर फैसला आए, तो अब तो Supreme Court के बड़ी credibility है, लेकिन जब आप जहां-जहां हार जाओ, वहां पर आप बोलो कि institutions compromise हम आपको, अलग-अलग जो countries हैं, मेपाल है, शिलंका है, माइनमार है, पाकिसान, वहां पर democracy इतनी जड़े मजबूत नहीं कर पाई, क्योंकि वहां के institutions कमजोर होगे हैं, 70 साल में, हमारे institutions बहुत strong हैं, और strong रहने चाहिए, उन institutions की functioning पर अगर सवाल उठेगा, चाए मीडिय भी हो, अगर लोगों के अंदर एधरना पैदा हो जाएगी, शक, आशंका पैदा हो जाएगी, जो आपने कहा, election commission का, मैंने कभी आरोट में लगाया, लेकिन अगर एक भी मद्दाता को, EVM's पे, VVPATS पे, election commission के ओपर कोई संदे है, या कोई आशंकाए हैं, तो उसकी transparency, उस legitimacy है, वो कहने के कमजोर पढ़ सकते हैं, आप मानते हैं, EVM में, EVM ठीक नहीं है, मैं कहता हूँ, अगर कोई संदे है, उसको clarify करना चाहिए, किसी को doubt नहीं होना चाहिए, वो तो उन्होंने पिछली बार भी का था, कि आप आप के साबित कर दीजे, अगर कुछ संदे है तो, वो किसने क्या किया, फिर allow नहीं किया, VVPAT की रसीद क्यों नहीं मिलती है, कितनी परसेंट मिलती है, यसे अगर मुझे लगता है, किसी संस्था, दल, नेता, पार्टी, जनता, मदाता को किसी भी प्रॉसेस के उपर, election commission, EVM, EVPAT के उपर कर doubt होता है, तो उसको पूरी तरह स संतुर्ष करने का काम, election commission, वो कहते हैं, यह वो party के लिए जिसने emergency लगाई थी, अब ऐसे तो आप बहुत पीछे जा सकते हैं, किस party ने क्या किया था, उसका emergency लगाई थी, आप बिल्कु ठीक कह रहे है, उसके बाद जनता ने इंदरा जी को चुना हराया, बिल्कु ठीक, ध अब दो लोक सब आ रहे हैं, दो जीते भी जो थे, 2004 में और 2009 में, दो लोक सब जीते भी हैं, दो बार हार गए हैं, अब फिर दो दो हाथ होंगे, 2004 में पता पड़ेगा कौन जीता है, कौन आरता है, अब तो यह हालत है, कि ऐसा देखना है, कि आपको leader of opposition मिलता है नहीं मिलत उसके लिए 54 सीटें चाहिए हैं। कराएंगे हमारी पार्टी ने खर्गी जराहूल जी ने 36 गड़न दर रिवादा किया है कि हमारी सरकार बनेगी तो MSP पे legal guarantee ले कराएंगे। उसको लागू क्यों ने कर रहे हैं। इन किसानों क्या बुरा किया है। आपने वादा कि MSP पे हम कानून लेकर आएंगे। आप पूरा नहीं कर रहे हैं। आप यहां आसू गैस डाल रहे हैं। फाइरिंग कर रहे हैं। आप बुलिट चला रहे हैं। गेरबंदी कर रखी है। तो किसानों को ना तो वो प्रोटेस कर सकते। ना अपनी बात रख सकते। आप वादे करते हो। फिर भी आप कहरे हो कि आप पूरा भामत लेकर आएंगे। वो बात करते हैं। एक बात जो वो करते हैं। जनता सुनती है और जनता फिर पूछती है। राम मंदिर। आप राम मंदिर जाएंगे। आप अस सचिन पाइलट। क्यों नहीं जाओंगा। जब मेरा मन कर गता है मैं जाओंगा। दस बार जाओंगा। किसका बुलावा। जब मेरे जब जाता हूं धिरुपति या वैशन देवी। तो मैं किसी के निमंतर ना आता है मेरे को या मैं किसी कि में को जाज़त ची है। लेकिन यह जो ठेका है ना कि बाई जाएंगे तो अच्छे हैं। और वो पांस यार लोग ही हैं जो जा सकते हैं वहां पर। बाकि जो सौक और हिंदू हैं वो नास्तिक हैं। उनको ने मंटन क्यों नहीं दिया। सिरफ नेता अभी नेता और इंडस्ट्रीन को नहोता दिया। को देने वाले हैं। इल्जाम तो यह कि आपने तो बनने नहीं दिया था मंदर ये मंदर तो ये आप इतियास किसने खूल वाय था किसने क्या कह था चोड़ दीजिए। यह जो निर्मान हुआ है। निर्ने के बाद हो रहा है सभी पक्षों ने उसको माना और हमने सहस उसका स्वागत किया कि वे मंदिर बनना चाहिए को कि कोट ने बोला है ये किसी नेता, किसी दल मुद्दा तो उनका था, मैनिफेस्टों में उनका था मैं कह रह labour म имеетichen 1 नर्नnehmer supreme court का था कोट केने नर्न में स्भागत किया है लेकिन राम सिरफ ऐक मंदिर में क्या कि Ram तो रुसक्र करन में है राम हर प्राणी में हर जीव में में पुरी शुष्षटी में है जम मन कर रहा हम जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे? और दम खमके साथ जाएंगे? लेकिन ये लेंच में लगा के देखना कि इन्वाइट किया, कि नहीं किया, कुछ को किया, कौन गया, नहीं किया, ये थोड़ा राजनीती होती है. धर्म अलग है. धर्म और आस्था, it's a matter of home and heart. हम किसकी पूजा करते हैं, किसका बजन गाते हैं, कब रत रखते हैं, क्या कपड़े पहनते हैं, ये हमारी अंदर की भावना है. इस ये, it is not matter of state, governance, शासन, सम्मिधान, राजनीत, अलग होती है. भारना, भजन, भक्ती, ये हमारी अंदरुनी भावना है. ये अपनी धर्मिक भावनाओं को शासक प्रकट करकर उसका प्रिटिकल फाइदा ले ले. ये कभी राज़दर्म नहीं रहा. आपकी चवी ये है, कि आप माइनॉरिटीज के वोट लेने के लिए तो उनके धर्म के तो सिंबल्स को अपना लेते हैं, लेकिन हिंदू धर्म के सि बालना करता है, वो डिक्टेट नहीं करता कि आपको क्या मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा. ये बड़ा क्लेर होना चाहिए माइन में. और ये बात हिंदू-मुसल्मान के करना मैं समस्तों गलत है, क्योंकि देश में और भी धर्म है, और सब बराबर के नागरित हैं, और वो ब पार्टी में, पार्टी से बाहर, सेंटर में, राजिस्थान में. आप मुझे पता, ये आपका अजन्डा क्या है, आपने शुरुबात करी थी, अब आपने पूछा, अब आप अन्ड कर रहे हैं, अब आपको सर्टिफिकेट मैल आके दूँगा, या आप मुझसे लेंगे मेरा तो मेरी पार्टी, लीडर्शिप और मेरी पॉप्लिक, और जन्ता. जो कौंगे इसके लीडर्शिप है, आज उन्हाने मुझे जिमेदारी दे रखी है, मैं इस पार्टी का महासचेव हूँ, मुझे एक स्टेट की रिस्पॉंशिबिलिटी दी है. आप जब की बात कर रहे है, आपकी पार्टी एक परिवार चला रही है. जो कि आप पार्टी नहीं चला रहे है, अब राहूल गांदी यात्रा कर रहे है, मैराजस्ता में यात्रा करता हूँ, कोई और यात्रा करता है, तो पार्टी का काम कर रहे है, सब मिलके करते हैं. लेकिन हमारे हैं चुना हुआ एक वरकिंग कमिटी है. राहूल गांदी सिर सला सब करते हैं हमसे भी सला करते हैं अगर खरगे जी को निर्णे लेना है तो सोनिया जी हों चाहिए मैं हूँ चाहिए राहूल गांदी हूँ बात करना चाहिए तो उसमें किसी उगा पती है क्यों होनी चाहिए उनमें सोनिया जी की चलेगी या खरगे जी की चलेगी जब यह बात होगी तो हमारा अद्धाष का बने ह्या fica अब ना माने लेकिन हकिकत मैं बता रहा हूं आपको छुनाव लड़े हैं चुनाव जीते हैं अब आप केहना चाहा हो कि सारे की सीटों का बात तो आ पने ने नहीं बताइऐ कि कि किदने सीटों जीतेंगे की बहुमत राजस्तान की 25 सीटों में कुछ जीतेंगे इस बार लेकिए महां पिछले दो चुनावं में लोग एक pheny सबसे होती है और जो राजिस्तान में सरकार नहीं बनी है को बहुत ज़्यादा लोगों में संतुष्टी हो गई हो या बहुत ज़्यादा उन्होंने इमिडेटली कुछ आक्शन लिए ऐसा भी हुआ नहीं है हमां कन्फूजन बहुत ज़्यादा है खेचाब बहुत ज़्यादा है तो उसका विलाब अंत में कॉंगेस पार्टी को मिलेगा मैंने मुझे को स्टेट में दी है सेंटर में दी है जो भी मुझे पार्टी ने काम दिया है मैंने पूरी ताकत से किया आगे भी करता रहूंगा करता रहूंगा